बच्चों, हम कर रहे हैं कक्षा नौ की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय चौदह, सांख्यिकी। आज चर्चा करने वाले हैं हम प्रश्नावली चौदह पॉइंट तीन के प्रश्न संख्या एक से नौ तक की। बच्चों, इससे संबंधित कंसेप्ट हमने पिछले भाग में देखा था। हमने देखा था कि किस तरीके से दिए गए आंकड़ों का, दिए गए आंकड़ों का आलेखीय निरूपण करते हैं। आलेखीय निरूपण में हमने चर्चा की थी दंडालेख की, आयत चित्र की और बच्चों बारंबारता बहुभुज की। उम्मीद करता हूं आपने वो वीडियो अच्छे से देखा होगा, समझ लिया होगा और आपने प्रश्नावली 14.3 के सभी प्रश्न करने का एक बार प्रयास कर लिया होगा। बच्चों देखिए, सबसे पहले पहला प्रश्न, एक संगठन ने पूरे विश्व में 15 से 44 वर्ष की आयु वाली महिलाओं में बीमारी और मृत्यु के कारणों का पता लगाने के लिए किए गए सर्वेक्षण से निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त किए। तो कोई संगठन है जिसने क्या किया है, सर्वे किया है महिलाओं की मृत्यु के कारणों का पता लगाने के लिए, और उन्होंने जो आंकड़े प्राप्त किए वो इस प्रकार से है। जनन स्वास्थ्य अवस्था जो है महिलाओं की मृत्यु का कारण होती है। कितनी महिलाओं का? इकतीस पॉइंट आठ प्रतिशत महिलाएं जनन स्वास्थ्य अवस्था अर्थात प्रेगनेंसी के दौरान, बच्चा पैदा होने के दौरान मरती हैं। तंत्रिका मनोविकारी अवस्था 25.4 प्रतिशत महिलाएं महिलाएं इस अवस्था में मृत्यु को प्राप्त होती हैं। क्षति एक्सीडेंट में 12.4 प्रतिशत महिलाएं, हृदय वाहिका अवस्था में 4.3 प्रतिशत महिलाएं, श्वसन अवस्था में 4.1 प्रतिशत महिलाएं और अन्य कारणों से 22.0 महिलाएं क्या होती हैं, मृत्यु को प्राप्त होती हैं। इस सूचना के आधार पर आपसे पूछा गया है पहला प्रश्न, सूचनाओं को आलेखीय निरूपित, आलेखीय रूप में निरूपित कीजिए। तो आलेखीय रूप में हम कैसे कैसे निरूपित कर सकते हैं बच्चों? देखिए, हम बना सकते हैं दंड आलेख, ठीक है, हम बना सकते हैं आयत चित्र, हम बना सकते हैं आयत चित्र, और हम बना सकते हैं बारंबारता, बारंबारता बहुभुज। तो आलेख में हम यह पढ़ते हैं। तो हमने पढ़ा है कि ये दोनों कब बनाए जाते हैं, जब आपका चर किसके अंतर्गत दिया गया हो, वर्ग अंतरालों में दिया गया हो। प्यारे बच्चों, अगर चर किसमें दिया जाता है, वर्ग अंतराल में, अर्थात जिस चीज का अध्ययन हम कर रहे हैं वो वो चर वो चर अगर वर्ग अंतराल के रूप में दिया गया है तब तो हम या तो आयती चित्र बनाते हैं या बारंबारता बहुभुज बनाते हैं। दंड दंड आलेख हम कब बनाते हैं, जब चर क्या हो, चर क्या हो, व्यक्तिगत दिए गए हो, व्यक्तिगत दिए गए हो, मतलब कोई भी वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल नहीं होगा, वर्ग अंतराल नहीं होगा, तब हम क्या करते हैं, दंड आलेख बनाते हैं। अब इस प्रश्न में देखेंगे तो यहाँ पर हम कारणों का अध्ययन कर रहे हैं ना, मृत्यु के कारणों का। क्या कारण आपको वर्ग अंतराल में दिए गए हैं? नहीं दिए गए हैं। इसका मतलब आलेख कौन सा बनेगा? दंड आलेख बनेगा। अब दंड आलेख बन, आपको ये समझ में आ गया कि दंड आलेख बनेगा, तब फिर आप देख सकते हैं कि दंड आलेख में हम क्या करते हैं, दो लंबवत रेखाएं खींचते हैं जो बिंदु ओ पर काटती है, जिसको हम मूल बिंदु बोलते हैं। जो क्षैतिज रेखा होती है वो आपके पास एक्स अक्ष होती है और जो ऊर्ध्वाधर रेखा होती है वो वाई अक्ष होती है। क्षैतिज अक्ष पर हम क्या ले लेते हैं, हम हमेशा चर ले लेते हैं। हम यहाँ पर चर ले लेंगे तो यहाँ पर हम ले लेंगे कारण। किसका अध्ययन कर रहे हैं हम? मृत्यु के कारणों का। तो हम यहाँ कारण लिखेंगे। कैसे लिखेंगे? एक डिब्बा छोड़ेंगे और एक डिब्बे में हम कारण लिख देंगे। ये ये पहले डिब्बे, पहला डिब्बा इसमें, फिर एक डिब्बा छोड़ेंगे, मतलब बराबर डिब्बे छोड़ने हैं, दो छोड़ सकते हो, चार छोड़ सकते हो, लेकिन जनरली हम एक डिब्बा छोड़ के क्या बनाते हैं, दंड बनाते हैं। फिर अगले अगले डिब्बे में दंड बनाएंगे, फिर दूसरे अगले कारण का दंड बना देंगे, और इस तरीके से विभिन्न कारणों के हम क्या बना देंगे, दंड बना देंगे। अब सवाल उठता है कि इन दंडों की ऊंचाइयां हम कितनी लेंगे, तो वो लेंगे इस चर के माप, इन कारणों की जो माप आपको दी गई है, जो प्रतिशत आपको दी गई है, वो आप वाई एक्स पे लें। तो जैसे जैसे जनन स्वास्थ्य अवस्था का कितना प्रतिशत है, इकतीस पॉइंट आठ प्रतिशत, तो इकतीस पॉइंट आठ ऊंचाई का, इकतीस पॉइंट आठ ऊंचाई का आपको क्या बनाना है, दंड बनाना है। सवाल उठता है क्या इकतीस पॉइंट आठ सेंटीमीटर का बनाएं या किलोमीटर का बनाएं या मीटर का बनाएं या किस तरीके से। तो बच्चों उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पैमाना मानना पड़ेगा। और आप जानते हैं पैमाना कैसे मानेंगे। इनमें देखिए जो माप आपको दी गई है इसमें सर्वाधिक बड़ा आंकड़ा कौन सा है, सबसे बड़ा आंकड़ा है इकतीस पॉइंट आठ, और इकतीस पॉइंट आठ से आप देख सकते हैं कितने कितने बड़े खंड होते हैं ग्राफ पेपर पर। बड़े खंड अगर यानी कि बड़े डिब्बों की बात मैं करूं तो ऊपर से नीचे अगर आप गिनो तो कितने बड़े खंड मिलेंगे आपको, लगभग लगभग पंद्रह से पंद्रह से पंद्रह से बीस खंड हर एक ग्राफ पेपर पर मिलते हैं जो भी बाजार में उपलब्ध है। तो मैं ये कह सकता हूं कि मेरे पास दस खंड तो कम से कम हैं ही, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए इकतीस पॉइंट आठ तक अगर आपको करना है तो दस से डिवाइड कर दीजिए, एक खंड को आप तीन इकाई ले सकते हैं, कम से कम तीन इकाई तो आपको लेना ही पड़ेगा। यहाँ मैंने क्या लिया है, मैं जब बनाऊंगा तो मैं पाँच इकाई लूंगा। वाई एक्स पर मैं क्या लूंगा, एक बड़ा खंड, बड़ा खंड किसके बराबर लूंगा मैं, पाँच इकाई के या पाँच प्रतिशत के। तो एक बड़े खंड पे पाँच प्रतिशत, फिर दस प्रतिशत, फिर बीस प्रतिशत, फिर तीस पर, आ, कितना पच्चीस प्रतिशत है ना, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, तीस, पैंतीस और चालीस। इस तरीके से देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ खंडों में ही मेरा काम बन जाएगा, आठ खंडों में ही मेरा काम बन जाएगा। तो आप पैमाना डिसाइड करेंगे उच्चतम आंकड़े से को देखकर। इस तरीके से आप बना लेंगे, पाँच पाँच का ले लेंगे अंतराल और फिर उसके बाद में देखो जनन स्वास्थ्य अवस्था को कितना तक भरोगे, तीस के ऊपर एक छोटी जो लाइन आती है वहां तक इकतीस पॉइंट आठ, उसके भी थोड़ा सा ऊपर तक आप भर दीजिएगा। ये हो गया 25.4 प्रतिशत का स्तंभ। फिर 12.4 क्षति के कारण, हृदय के कारण, हृदय हृदयघात के कारण 4.3 प्रतिशत महिलाएं मृत्यु मृत्यु को प्राप्त होती हैं। श्वसन अवस्था में 4.1, अन्य कारणों से 22.0 प्रतिशत। तो इस तरीके का आपको दंड आलेख मिल जाएगा। समझ में आ गई मेरी बात? तो ये आपको ध्यान में रखनी है दंड आलेख बनाती हुई चीज़ें। इस तरीके का दंड आलेख आपके पास आ जाएगा बच्चों। एक बड़ा खंड पैमाना आप ले लीजिएगा, पाँच प्रतिशत को निरूपित करता है, लिख देंगे पैमाना भी। इसी में अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कौन सी अवस्था पूरे विश्व की महिलाओं के खराब स्वास्थ्य और मृत्यु का बड़ा कारण है? कौन सी ऐसी अवस्था है जिसके अंदर महिलाओं का स्वास्थ्य अधिकतर खराब रहता है या फिर वो मृत्यु को प्राप्त होती हैं? तो यहाँ टेबल में भी आप देख सकते हैं और यहाँ ग्राफ में इस आलेख निरूपण में आप देख रहे हैं कि सबसे ऊंचा स्तंभ ये वाला है। इसका मतलब इस इस कारण से इस कारण से महिलाओं की स्थिति खराब रहती है या वो मृत्यु को प्राप्त होती हैं। तो सबसे सबसे बड़ा कारण क्या हो जाएगा? जनन स्वास्थ्य अवस्था हो जाएगा। सबसे बड़ा कारण हो जाएगा जनन स्वास्थ्य अवस्था बच्चों, जनन स्वास्थ्य अवस्था, ठीक है, लिख दीजिएगा आप। पूरे विश्व में पंद्रह से चौवालीस पंद्रह से चौवालीस वर्षों वर्ष जिसकी आयु है, आयु वाली महिलाओं की बीमारी और मृत्यु का प्रमुख कारण क्या है? जनन स्वास्थ्य अवस्था है, ठीक है। फिर इसी में आपसे अगला प्रश्न पूछा गया है, अपनी अध्यापिका की सहायता से। अब मैं तो आपकी अध्यापिका नहीं हूँ, मैं तो अध्यापिका नहीं हूँ, तो आप लिख लीजिएगा अपने अध्यापक की सहायता से, ठीक है, यानी कि मेरी सहायता से ऐसे दो कारणों का पता लगाने का प्रयास कीजिए जिनके ऊपर दो में मुख्य भूमिका रही है। ऊपर प्रश्न संख्या जो दो है, दो में मुख्य भूमिका रही है। दो में आपने मुख्य भूमिका किसको बताया था? जनन स्वास्थ्य अवस्था। जनन स्वास्थ्य अवस्था में बीमारी और मृत्यु के मुख्य कारण क्या हैं? तो आपको बताना है कि ऐसी ऐसी कोई दो कारणों का पता लगाना है कि इस इस अवस्था में इस अवस्था में महिलाएं महिलाएं क्या हो रही हैं, खराब स्वास्थ्य या मृत्यु को प्राप्त हो रही हैं।
तो ऐसे दो कारण क्या हो सकते हैं बच्चों, जरा सोचिए कि अगर जनन स्वास्थ्य अवस्था यानी कि बच्चा पैदा होता है उस समय महिलाएं बीमार क्यों रहती हैं और उस समय मृत्यु क्यों होती है उनकी, सर्वाधिक मृत्यु इसी समय क्यों होती है, इनके कारणों पर हम चर्चा करते हैं। तो अगर हम देखें सबसे बड़ा कारण क्या है कि कोई भी कोई भी व्यक्ति, चाहे से वो महिला हो चाहे से पुरुष हो, वो मृत्यु को प्राप्त होता है या उसको कोई बीमारी होती है कब, जब उसका क्या हो, पोषण पोषण सही तरीके से नहीं हो, उसकी देखरेख सही तरीके से नहीं की जाए। यानी कि अगर अगर कोई व्यक्ति कोई महिला प्रेग्नेंट है, फिर हमें क्या होता है, उसको अधिक आवश्यकता होती है सहायता की, ठीक है। अगर उसकी सहायता नहीं की जाएगी, उसकी देखरेख नहीं की जाएगी, तो वो खुद का काम, ऐसे काम भी उसको स्वयं करने पड़ेंगे जो उसके लिए क्या हैं, भारी हैं, न करने योग्य हैं। और अगर वो उन कार्य को करेगी तो फिर डेफिनेटली क्या होगी, बीमार होगी या फिर उसकी मृत्यु हो जाएगी। तो ऐसी अवस्था में सबसे बड़ा कारण है कि उचित देखभाल नहीं की जा रही है, उचित देखरेख नहीं की गई है, देखरेख नहीं की जा रही प्रेग्नेंट महिलाओं की, उचित देखरेख नहीं हो रही है, या मैं कहूँ कि पोषण पोषण प्राप्त नहीं हो रहा है उनको उचित, है ना, उचित पोषण प्राप्त नहीं हो रहा है, जिस खाने की उनको आवश्यकता है वो उनको नहीं प्राप्त हो रहा है, तो ये एक कारण है। दूसरा कारण क्या है, दूसरा कारण आप समझते हैं चिकित्सा चिकित्सा सुविधाओं का अभाव, चिकित्सा सुविधाओं का अभाव। अगर चिकित्सा सुविधाएं नहीं हैं, महिला कोई महिला प्रेग्नेंट है और उसके आसपास कोई भी चिकित्सा सुविधा नहीं है, तो खराब तबीयत होने की स्थिति में वो चिकित्सा उसको नहीं मिल पाएगा, उसकी बीमारी का उपचार नहीं हो पाएगा, और उपचार न होने की वजह से वो क्या हो जाएगी, उसकी मृत्यु हो जाएगी। तो ये दो प्रमुख कारण मैं समझता हूँ कि हैं। एक तो उनकी उचित देखभाल करनी चाहिए ऐसी अवस्था में, तो मृत्यु दर कम हो सकती है। दूसरा, चिकित्सा की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए हर एक इलाके में, चाहे वो सुदूर ग्रामीण इलाका हो चाहे से वो शहरी इलाका हो, हर एक इलाके में उनके पास चिकित्सा सुविधाएं होनी चाहिए ताकि जरा सी कोई बीमारी अगर किसी प्रकार की उनको कोई टेंशन है तो उनको क्या किया जाए, इलाज प्रोवाइड करवाया जा सके। तो ये दो मुख्य कारण आप लिख सकते हैं। उचित देखभाल एवं पोषण की कमी एक वजह है जनन स्वास्थ्य अवस्था में मृत्यु दर अधिक होने का, और चिकित्सा सुविधाओं का अभाव भी एक कारण है जनन स्वास्थ्य अवस्था में मृत्यु दर अधिक होने का। बच्चों समझ में आ गया पहला प्रश्न आपको। अगला सवाल देखिए, भारतीय समाज के विभिन्न क्षेत्रों में प्रति हजार लड़कों पर लड़कियों निकटतम दस्तक संख्या आंकड़े नीचे दिए गए हैं। इसका मतलब आपको दिया गया है लिंगानुपात। प्रति हजार प्रति हजार लड़कों के पीछे लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या क्या कहलाती है, लिंगानुपात कहलाती है। और ये क्या दिया गया है, प्रत्येक समा, समाज विशेष में, समाज विशेष में आपको लिंगानुपात की सूची दी गई है। अब आप देखिए, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति में लिंगानुपात कितना है? 940 है, यानी कि 1000 लड़के उनमें अगर मिलते हैं तो 940 लड़कियों की संख्या है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति में लिंगानुपात कम है 970, 970 कम लिंगानुपात है। देखिए सिर्फ 30 का ही अंतर है, यहाँ कितना का अंतर है? 60 का। तो ये अधिक लिंगानुपात है, ये कम लिंगानुपात है। गैर अनुसूचित जनजाति 920 और भी ज़्यादा अधिक लिंगानुपात। पिछड़े जिले, ऐसे जिले जो पिछड़े हुए हैं, चाहे से वो शिक्षा की दृष्टि से हो, चाहे से आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हो, ठीक है, या फिर या फिर बच्चों वो किसी सुविधाओं की दृष्टि से पिछड़े हुए हो, तो ऐसे कितने हैं? 950 है ऐसे शहरों में जो पिछड़े हुए हैं। गैर पिछड़े में लिंगानुपात और ज़्यादा अधिक है बजाय पिछड़ों से। ग्रामीण क्षेत्रों में लिंगानुपात 930 और शहरी क्षेत्रों में देखिए लिंगानुपात कितना है? 910 है। शहरी क्षेत्र जहां सुविधाएं अधिक होती हैं, पढ़े लिखे लोग हम समझते हैं ज़्यादा होते हैं, समझदार लोगों की जगह में देखिए लिंगानुपात कितना है, सबसे ज़्यादा लिंगानुपात, सबसे ज़्यादा समझदार लोग। ऊपरी दी गई सूचनाओं के आधार पर क्या बनाना है आपको? दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। ऊपर ये जो सूचनाएं दी गई हैं इनके आधार पर आपको दंड आलेख बनाना है। तो बच्चों दंड आलेख के लिए आप जानते हैं एक वाई एक्स और एक एक्स एक्स। यहाँ तो हम क्या लिख देंगे? समाज लिख देंगे, कौन सा समाज है। फिर यहाँ पर उसमें लिंगानुपात की माप लिख देंगे। अब माप के लिए आपको मानना पड़ेगा पैमाना, और आप देख रहे हैं 910 से स्टार्ट हो रहा है और अधिकतम कहाँ तक जा रहा है? 900, 970 तक जा रहा है। 910 से स्टार्ट हो रहा है और 970 तक जा रहा है। तो आप पैमाना मान सकते हैं, एक बड़ा खंड 100, फिर 200, फिर 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, इस तरीके से आप पैमाना मान सकते हैं। और फिर भर दीजिएगा, भर दीजिएगा अलग अलग, एक एक खंड छोड़ के इस खंड में एक समाज, फिर दूसरा समाज, फिर एक खंड छोड़ेंगे, समान खंड छोड़ने हैं आपको, और दंडालेख बनाएंगे तो आपको इस तरीके का, इस तरीके का एक दंड आलेख देखने को मिलेगा। सबसे सबसे ऊंचा दंड आलेख किसका है? अनुसूचित जनजाति का, अनुसूचित जनजाति का। यहाँ लिंगानुपात क्या है? सबसे कम है। देखिए अंतर देखेंगे हजार और जो लड़कियों की संख्या है उसका, तो 970, तो 30 का ही अंतर है, तो लिंगानुपात यहाँ कम है, लिंगानुपात यहाँ कम है। और उधर लिंगानुपात क्या है?
इधर सर्वाधिक लिंगानुपात शहरी क्षेत्र में है। ठीक है, अब देखिए इसी में आपसे अगला प्रश्न पूछा गया है, कक्षा में चर्चा करके बताइए इस आलेख के आधार पर आप कौन-कौन से निष्कर्ष निकाल सकते हैं। तो सबसे बड़ा निष्कर्ष तो आप निकाल ही चुके हैं कि शहरी क्षेत्रों का लिंगानुपात क्या है, सर्वाधिक है, यहाँ 90 का अंतर है। उसके बाद में और दूसरा निष्कर्ष आप निकाल सकते हैं, अनुसूचित जनजाति में लिंगानुपात क्या है, सबसे कम है। तो ये दो निष्कर्ष आप लिख दीजिएगा। ठीक है, अगर हम बात करें कारणों की, लिंगानुपात के कारणों की बच्चों, तो मैं इस बात से एग्री नहीं करता, समाज विशेष से मैं एग्री नहीं करता। मैं कहता हूं कि समाज विशेष का लिंगानुपात से कोई लेना देना नहीं है। हम ये कहें कि अनुसूचित जाति वाले, अनुसूचित जाति वाले लोग अगर लड़कियों को पसंद नहीं करते, लड़कियों के जन्म को पसंद नहीं करते, तो मैं बोलूँगा कि ये बात बिल्कुल गलत है। मैं कहूँ कि आ, स्वर्ण समाज के लोग जो हैं लड़कियों पसंद, लड़कियों के पैदा होने को पसंद नहीं करते, तो ये बिल्कुल गलत है। समाज विशेष से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये इसका लेना देना है व्यक्ति विशेष से। अगर कोई व्यक्ति दुष्ट है, उसकी सोच गिरी हुई है, तभी वो ऐसा सोच सकता है कि लड़की का पैदा होना अपशगुन है, तभी ऐसा होगा। इसमें किसी समाज का कोई लेना देना नहीं है प्यारे बच्चों, ये व्यक्ति विशेष की सोच है, गिरी हुई सोच वाले व्यक्तियों की नतीजा है ये कि लिंगानुपात इतना बढ़ रहा है। शहरी क्षेत्र में देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कि अगर शहरी क्षेत्र में आंकड़े 910 है तो शहरी क्षेत्र को तो हम मानते हैं कि यहाँ सारी सुविधाएं हैं, यहाँ महिलाओं के लिए प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी के दौरान सारी सुविधाएं हैं, कहीं मृत्यु दर नहीं होनी चाहिए, बालिका का जन्म हो रहा है तो उसकी मृत्यु नहीं होनी चाहिए, इतनी सुविधाएं हैं। लेकिन ये क्या हैं, ज़्यादा इंटेलिजेंट लोग हैं और ये क्या करते हैं, जन्म से पहले ही बच्चे का लिंग पता कर लेते हैं और फिर उसको उसको मार देते हैं। तो ये ये जो लोग हैं ये वो हैं, ये वो दुष्ट लोग हैं जो अपनी अपनी टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। अब अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, एक राज्य के विधानसभा के चुनाव में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों द्वारा जीती गई सीटों के परिणाम नीचे दिए गए हैं। तो हम अध्ययन कर रहे हैं किस राजनीतिक पार्टी को कितनी सीटें मिली। तो पार्टी ए को मिली पिचहत्तर सीटें, पार्टी बी को पचपन, पार्टी सी को सैंतीस, पार्टी डी को उनतीस सीटें, पार्टी ई को दस सीटें और पार्टी एफ को कितनी सैंतीस सीटें मिली। तो सबसे ज़्यादा सीटें तो ए को मिली है और यही क्या होगा, विजेता पार्टी होगी।
आपसे पूछा गया है मतदान के परिणामों को निरूपित करने वाला एक दंड आलेख खींचिए, तो दंड आलेख खींच देंगे बच्चों हम, इस तरीके का आपको दंड आलेख मिल जाएगा। पैमाना आप एक बड़ा खंड बराबर दस इकाई ले लीजिएगा और इस तरीके का दंड आलेख मिलेगा। ठीक है, दंड आलेख देख लीजिए बच्चों। फिर आपसे आपसे पूछा गया है, आपसे पूछा गया है कि किस राजनीतिक पार्टी को अधिकतम सीटें जीती हैं, तो आप लिख देंगे पार्टी जो ए है, राजनीतिक पार्टी ए ने अधिकतम सीटें जीती हैं। दिख ही रहा है इसका दंड सबसे ऊंचा है तो इसका अधिकतम जीती है ये। अगला सवाल देखिए, एक पौधे की 40 पत्तियों की लंबाइयां एक मिलीमीटर तक शुद्ध मापी गई हैं और प्राप्त आंकड़ों को निम्नलिखित सारणी में निरूपित किया गया है। यानी कि अब आपने अध्ययन किया है लंबाइयों का, और लंबाई चर है, और इसका देखिए आपको दिया गया है क्या, लंबाई किसमें दी गई है, वर्ग अंतराल के अंतर्गत दी गई है। और मैंने कहा था जब वर्ग अंतराल दिया जाए तो दंड आलेख नहीं बनता, क्या बनता है, आयती चित्र या बारंबारता बहुभुज। आपसे पूछा भी यही गया है, एक आयत चित्र खींचिए, आयत चित्र खींचिए। तो बच्चों जब भी आपसे आयत चित्र या बारंबारता बहुभुज बनाने के लिए कहा जाए तो आपको दो बातें ध्यान रखनी है। क्या वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल संतत है? ये पहला सवाल तो आपको खुद से ये करना है, क्या वर्ग अंतराल संतत है? संतत होने का क्या मतलब है, किसी भी वर्ग की उच्च सीमा अपने अपने अगले वर्ग की निम्न सीमा के बराबर होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर 126, यहाँ पर 127 तो बराबर नहीं है। अगर किसी एक जगह भी ऐसा है कि बराबर नहीं है, बराबर नहीं है, एक जगह भी बराबर नहीं होता, तो हम कहते हैं कि असंतत है। और यहाँ तो सारी ही जगह ऐसा है। देखिए किसी भी किसी भी दो वर्ग अंतरालों की उच्च सीमा और निम्न सीमा बराबर नहीं है। इसका मतलब ये तो हर जगह ही क्या है, हर जगह ही डिसकंटिन्यूअस है, असंतत है। तो अगर असंतत है तो उसको संतत बनाएंगे। संतत बनाने का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, इन दोनों का जो अंतर है, इनका जो अंतर है, अंतर है एक, उसका आधा, उसका आधा यानी कि 0.5 निम्न सीमा में से घटाएंगे और उच्च सीमा में जोड़ेंगे तो संतत बना लेंगे। उसके बाद में दूसरा सवाल, दूसरा सवाल आपको करना है वर्ग माप, प्रत्येक वर्ग अंतराल की, प्रत्येक वर्ग अंतराल की वर्ग माप, हर एक वर्ग अंतराल की वर्ग माप देखो तो यहाँ यहाँ वर्ग माप कितना है, आठ है क्या, आठ है या दस है, आठ है, अट्ठारह और आठ, इधर भी आठ, इधर भी वर्ग माप आठ है। ये सब वर्ग मापें कितनी हैं, आठ की हैं। तो अगर वर्ग माप बराबर हैं तब तो जो बारंबारताएं आपको दी गई है वो ही चलेगी। अगर वर्ग माप बराबर नहीं होगी तो हम सभी बारंबारताओं को समान वर्ग माप के लिए क्या करेंगे, संशोधित करेंगे। अभी आगे आने वाले प्रश्नों में हम देखेंगे और हम पहले भी उदाहरणों के माध्यम से आपको बता चुके हैं। तो सबसे पहले आप इसको संतत बना लेंगे, संतत बना लेंगे इस तरीके से, 0.5 घटा लीजिएंगे, 0.5 जोड़ देंगे तो संतत बन जाएगा, संतत बन जाएगा। ये पत्तियों की संख्या बारंबारता है। फिर हम क्या करते हैं, फिर देखिए प्यारे बच्चों, जब आपको आयत चित्र बनाना होता है तब वही एक वाई एक्स और एक्स अक्ष, अगर वर्ग, वर्ग अंतराल जीरो से चालू है, जीरो से चालू है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, कुछ छेड़छाड़ नहीं करनी। लेकिन अगर जैसे कि इसमें दिया गया है वर्ग अंतराल 117.5 से चालू है, तो जीरो से चालू नहीं है बच्चों, जीरो से जब चालू नहीं है तो यहाँ पर आप थोड़ा क्या कर दें, थोड़ा इसको क्या कर दें, थोड़ा जिकजैक कर दें, थोड़ा इस तरीके से, इस तरीके से इसको दबा दें और फिर यहाँ इस पहले खंड में, पहले खंड में ऐसा कर दें और फिर यहाँ लिख दें 117.5, फिर जो वर्ग अंतराल है वो यहाँ लिख दें 126.5, फिर अगला, अगला क्या हो जाएगा, अगला आपके पास है, अगला आपके पास है 134.5, फिर, फिर 134.5 के बाद में 135.5 है बच्चों, 135.5, 135 पॉइंट के बाद में 144.5, 144.5 और इस तरीके से आगे आप लिख दें। वाई एक्स पे आप हमेशा क्या लेते हैं, माप लेते हैं, तो वर्ग अंतराल की जो माप है वो ले लें, एक दो तीन चार पाँच, क्योंकि देखिए अगर आप देख देखें अधिकतम आंकड़ा, अधिकतम आंकड़ा अगर आप देखें तो 12 है, तो 12 तो आपको मिल जाएंगे, 12 डिब्बे तो मिल जाते हैं, तो 1 2 3 4 5 12। फिर आप हर एक वर्ग अंतराल को उतना भर दें, उतना भर दें, उतना भर दें जितना कि उसकी वर्ग माप है। तो 17 से 126 के बीच में 3 के बराबर भर दें, 126 से 135 को 5 के बराबर भर दें, और इस तरीके का आपको क्या मिल जाएगा, एक आयत चित्र मिल जाएगा प्यारे बच्चों। ऐसा ही बनेगा, आपको बना के देख लीजिएगा। यहाँ पर जिक जैक करना मत भूलिएगा, थोड़ा सा ऐसे आड़ा टेढ़ा कर देना लाइन को, क्योंकि ये बता रहा है, ये चिन्ह बता रहा है कि 0 से लेकर 117 वाला सारा इसके अंदर हमने दबा दिया है।
फिर हमने इस तरीके से पैमाना लिया है। चुना गया पैमाना भी लिख दें, वाई एक्स पर एक बड़ा खंड एक सेंटीमीटर यानी एक पत्ता, एक सेंटीमीटर या एक बड़ा खंड बराबर एक पत्ता, और एक्स अक्ष पे एक खंड का बराबर है नौ इकाई। अंतर कितना है, अंतर कितना है बच्चों, नौ का है क्या? बिल्कुल नौ का अंतर है। यहाँ हमने क्या कहा, यहाँ हमने देखा आठ का अंतर था क्या, 118 से 126 आठ का था, लेकिन जब हमने जब हमने इसको संतत बनाया, संतत बनाया तो अंतर कितने का हो गया, नौ का हो गया, अंतर नौ का हो गया। सब में अंतर नौ का है तो एक बड़ा खंड आप क्या ले लें, नौ के बराबर ले लेंगे और इस तरीके का आयत चित्र बना देंगे। ठीक है, फिर देखिए अगला सवाल, प्रश्न संख्या चार तो हम कर चुके हैं, इसी के अंदर अगला सवाल है, क्या इन्हीं आंकड़ों को निरूपित करने के लिए कोई अन्य उपयुक्त आलेख है क्या? बिल्कुल, जिन आंकड़ों को आप आयत चित्र से बना सकते हैं उनको बारंबारता बहुभुज से भी बना देंगे। कैसे बनाएंगे आप इधर देखिए, ये ऊपरी ऊपरी रेखाओं के मध्य बिंदु ले लेंगे, मध्य बिंदु ले लेंगे और इन मध्य बिंदुओं को, इन मध्य बिंदुओं को क्या करेंगे हम, इन मध्य बिंदुओं को मिला देंगे, इन मध्य बिंदुओं को मिला देंगे लाइन से, इस तरीके से मिला देंगे। ठीक है, ये जो काली वाली लाइन आपको दिख रही है ये इस तरीके से मिला देंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, एक बारंबारता बहुभुज बन जाएगा। तो इन्हीं आंकड़ों के लिए एक उपयुक्त आलेख और कौन सा है, बारंबारता। हाँ, इन्हीं आंकड़ों को हम एक अन्य उपयुक्त विधि जो कि क्या है, बारंबारता बहुभुज है, उसके माध्यम से दिखा सकते हैं। और बारंबारता बहुभुज बनाने के लिए आपको पता है कि प्रत्येक वर्ग अंतराल से हम क्या निकालते हैं, वर्ग चिन्ह निकाल लेते हैं। वर्ग चिन्ह कैसे निकालेंगे, उच्च सीमा प्लस निम्न सीमा बटे दो। उच्च सीमा दोनों को जोड़ के दो का भाग लगा देंगे, दोनों को जोड़ के दो का भाग लगा देंगे तो वर्ग वर्ग चिन्ह आ जाएगा। वर्ग चिन्ह को हम किसके साथ ले लेंगे, बारंबारताओं के साथ लेकर, बारंबारताओं के साथ लेके इन बिंदुओं को, इन बिंदुओं को ग्राफ पेपर पे दिखाएंगे। ग्राफ पेपर में दिखाने के बाद आप इनको अंकित करेंगे, इन बिंदुओं को अंकित करेंगे और इन बिंदुओं को अंकित करने के बाद में स्केल की सहायता से मिला देंगे तो एक बहुभुज बनेगा जो कि क्या है, अभिष्ट बारंबारता बहुभुज। तो याद रखेंगे बच्चों, जिन आंकड़ों को आप आयत चित्र से दिखा सकते हैं उनको हम बारंबारता बहुभुज के माध्यम से भी दिखा सकते हैं। ठीक है, इसी में अगला सवाल यह है बच्चों, क्या यह सही निष्कर्ष है कि एक सौ तिरपन मिलीमीटर लंबाई वाली पत्तियां संख्या में सबसे अधिक हैं? तो यहाँ जब हमने देखा था बच्चों, जब हमने इसको कंटिन्यूअस बनाया था तो आपको ये ये अंतराल में एक सौ तिरपन एक सौ तिरपन मिलीमीटर, एक सौ तिरपन मिलीमीटर वाली पत्तियां इस अंतराल में हैं और इसकी बारंबारता सर्वाधिक है। तो आ, ये ऐसा भ्रम हो सकता है कि एक सौ तिरपन वाली पत्तियां सर्वाधिक हैं, लेकिन इस अंतराल की बारंबारता सर्वाधिक होने का कतई मतलब नहीं है कि इस अंतराल की सारी ही पत्तियां एक सौ तिरपन मिलीमीटर की हैं। तो सारी नहीं हैं, इसमें अंदर वो पत्तियां भी हैं, वो पत्तियां भी हैं जिनकी लंबाई 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152 है या एक सौ तिरपन है। तो सारी की सारी एक सौ तिरपन वाली तो नहीं है ना। तो इस इसको देखकर हम ये अनुमान अगर लगाएं, ये अनुमान लगाएं या ये निष्कर्ष निकालें कि एक सौ तिरपन वाली सबसे ज़्यादा हैं, इसको देखकर ऐसा अनुमान लगाएं तो ये बच्चों क्या है, गलत होगा। ये अनुमान बिल्कुल क्या होगा, गलत होगा, क्योंकि इस अंतराल के अंदर वो पत्तियां भी हैं, वो पत्तियां भी हैं जिनकी लंबाई क्या है, एक सौ तिरपन नहीं एक सौ बावन है, एक सौ इक्यावन है। ठीक है, तो ये निष्कर्ष क्या है, बिल्कुल गलत है, ऐसा अनुमान नहीं लगाना है। अगला सवाल देखिए, प्रश्न संख्या पांच। नीचे की सारणी में 400 नियॉन लैंपों के जीवन काल दिए गए हैं। किसी कंपनी ने 400 नियॉन लैंप बनाए और उनके जीवन काल को क्या किया, नोट किया। तो ऐसे ऐसे 300 से 400, 300 से 400 घंटे चले, ऐसे कितने लैंप हैं, 14 हैं। 400 से 500 घंटे चलने वाले नियॉन लैंपों की संख्या 56 है। और ऐसे आगे आप सारणी पढ़िए। फिर आपसे पूछा गया है कि आयत चित्र की सहायता से दी हुई सूचनाओं को निरूपित कीजिए। तो यहाँ आप देख रहे हैं वर्ग अंतराल है, तो क्या क्या याद रखेंगे, संतत है या नहीं, संतत नहीं है तो संतत बनाने बनाएंगे, फिर वर्ग माप भी चेक करेंगे। तो यहाँ तो संतत है, देखो बराबर है, सब जगह से संतत है, सब जगह से संतत है, और वर्ग माप भी सबकी बराबर है 100। तो आप क्या करेंगे बच्चों, एक्स अक्ष पे क्या ले लेंगे, एक्स अक्ष पे तो पैमाना ले लेंगे 100, 100 क्या, 100 घंटे बराबर एक बड़ा खंड, या एक बड़ा खंड बराबर 100 घंटे। और वाई पर अगर आप देखें तो देखिए 14 भी है, 60 भी है, तो आप ले लेंगे लैंपों की संख्या, लैंप 10 लैंप बराबर एक खंड ले लेना, एक खंड बराबर 10 लैंप ले लेना, और फिर बना देना आप क्या, आयत चित्र ऐसा बन जाएगा आपके पास। थोड़ा सा जिगजैग करना है, टेढ़ा मेढ़ा करना है, क्योंकि जीरो है यहाँ पर और आप डायरेक्ट अगले खंड पे कितना लिख रहे हैं, 300 लिख रहे हैं, जबकि आपने पैमाना तो 100 ही माना था। 300 400 इस तरीके से लिख दीजिएगा, इस तरीके का आयत चित्र बन जाएगा, आयत चित्र बन जाएगा। अब देखिए आपको बताना है कितने लैंपों का जीवन काल 700 घंटों से अधिक है। तो 700 से अधिक घंटे, ये सारे वर्ग अंतरालों में 700 से अधिक घंटे हैं, तो इन सबको जोड़ दीजिएगा, इन सबको जोड़ दीजिएगा, आपके पास आ जाएगा एक सौ चौरासी घंट, एक सौ चौरासी लैंप, एक सौ चौरासी लैंप ऐसे हैं जिनका जीवन काल क्या है, 700 घंटों से अधिक है, अर्थात वो 700 घंटों से अधिक रोशनी देते हैं। अगला सवाल देखेंगे बच्चों, प्रश्न संख्या 6। प्रश्न संख्या 6 में आपको क्या दिया गया है, इस सारणी के अंदर दो सेक्शनों के विद्यार्थियों का बंटन दिया गया है। तो दो सेक्शन हैं, एक तो सेक्शन ए है, सेक्शन ए का बंटन ये रहा, फिर इसके आगे सेक्शन बी का बंटन दिया गया है। सेक्शन ए में जो अंक हैं वो भी वर्ग अंतराल में दिए गए हैं, सेक्शन बी के अंक भी वर्ग अंतराल में दे रखे हैं। ऐसे विद्यार्थी जिनके अंक 0 से 10 है, 3, 10 से 20 वाले 9, 20 से 30 वाले 17, है ना, इस तरीके से दिए गए हैं। ऐसे ही आप सेक्शन बी के भी पढ़ लीजिएगा। फिर आपसे पूछा गया है दो बारंबारता बहुभुजों की सहायता से एक ही आलेख पर, एक ही ग्राफ पेपर पर दोनों के क्या बनाने हैं, बारंबारता बहुभुज बनाने हैं और को निरूपित करना है और दोनों बहुभुजों का अध्ययन करके बताना है कि दोनों सेक्शनों के निष्पादनों की तुलना कीजिए और आपको बताना है तुलना करने का मतलब किसका निष्पादन अच्छा है, किसका निष्पादन बेकार है। तो जिसका जिसका बारंबारता बहुभुज बड़ा होगा, ऊंचा होगा, क्षेत्रफल में ज्यादा होगा, उसका निष्पादन हम क्या बोलेंगे, अच्छा है। तो पहले देख लीजिए, वर्ग चिन्ह बना लेंगे बहुभुज बनाने के लिए, वर्ग वर्ग चिन्ह ले लेंगे। वर्ग चिन्ह से आप क्या करेंगे, ये बिंदु दिखा देंगे, ये बिंदु दिखा देंगे और ये बिंदु दिखाकर इनको मिलाकर आप सेक्शन ए का बना लीजिएगा और फिर इसके साथ इनके साथ लेकर सेक्शन इन वर्ग चिन्हों को, वर्ग चिन्हों को इनके साथ लेकर बी का बहुभुज बना लीजिएगा। तो आपको ऐसे ऐसे बिंदु मिल जाएंगे और इन बिंदुओं को मिलाकर आपको ये दो बहुभुज मिलने वाले हैं। पैमाना आपको पता ही है, एक्स अक्ष पे एक बड़ा खंड 5 इकाई ले लीजिएगा, 5 का वर्ग माप है इसलिए, ठीक है। ये जो डॉट डॉट वाली लाइन है वो सेक्शन बी के लिए मैंने बनाई है और व्हाइट वाली लाइन है वो सेक्शन ए के लिए है। दिख रहा है क्या, येलो वाला ऊंचा है, येलो वाला क्या है, ऊंचा आपके पास बारंबारता बहुभुज है। इसका मतलब सेक्शन बी का निष्पादन क्या है, अच्छा है। सेक्शन बी का निष्पादन क्या माना जाएगा, अच्छा माना जाएगा, ठीक है ना बच्चों। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। बारंबारता बहुभुज में तो वर्ग चिन्ह निकाल लीजिए, बारंबारताओं के साथ बिंदु बनाइए, स्केल की सहायता से मिला दीजिएगा। पैमाना वो देख लीजिए, इस तरीके का पैमाना ले लेना ले लेना बच्चों, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल, प्रश्न संख्या 7। एक क्रिकेट मैच में एक क्रिकेट मैच में दो टीमों ए और बी द्वारा प्रथम 60 गेंदों में बनाए गए रन दिए गए हैं। तो टीम ए इस तरीके से रन बनाती है, टीम बी उस तरीके से रन बनाती है। प्रथम 60 गेंदों में, यानी कि 1 से 6 तक की गेंद, फिर 7 से 12 वाली गेंद, 13 से 18, 19 से 24, ठीक है, 25 से 30, 31 से 36, 37 से 42 और ये, ठीक है।
बारंबारता बहुभुजों की सहायता से एक ही आलेख पर दोनों टीमों के आंकड़ों को निरूपित कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, बारंबारता बहुभुज बनाना हो चाहे से आयती चित्र बनाना हो, हमारे पास जो वर्ग अंतराल है वो क्या होना चाहिए, सतत होना चाहिए। यहाँ पर तो सतत नहीं है, लेकिन क्योंकि ये गेंदों का मामला है तो क्या प्रथम एक से 6.5 गेंदें हो सकती है क्या? ऐसा तो नहीं हो सकता। तो आप क्या कीजिए, इसी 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 में क्या करेंगे हम, पहले इसको सतत बना लेंगे, इस तरीके से सतत बना लेंगे, सतत बना लेंगे। लेकिन उसका मतलब ये नहीं समझना है बच्चों आपको कि ये 0.5 से 0.6, इसका मतलब अभी भी क्या है, अभी भी क्या है, वही है जो पहले था एक से छः गेंद, ठीक है। ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है जब हम सांख्यिकी का अध्ययन करते हैं जो व्यवहारिक रूप से आ, सही नहीं होती है, क्योंकि क्या ऐसा अंतराल संभव है गेंदों के लिए कि जो 0.5 से आ, क्या हो 6.5 गेंदों के बीच में, तो आ, आधा गेंद तो कोई कुछ नहीं होती, नो बॉल तो नो बॉल का मतलब कुछ नहीं होता, इसमें तो गिना नहीं जाएगा। लेकिन फिर भी फिर भी हम क्या करते हैं, इसको इसी तरीके से निरूपित करेंगे अध्ययन करने के लिए बच्चों, ठीक है। तो आप इस तरीके से सतत बना लेंगे, वर्ग चिन्ह लगा लेंगे, वर्ग चिन्हों को बारंबारताओं पहले ए टीम का बना लेंगे, फिर ए को भूल जाएंगे, बी टीम के साथ वर्ग चिन्ह लेकर क्या बनाएंगे, बारंबारता बहुभुज बनाएंगे। बारंबारता बहुभुज आपको इस तरीके का देखने को मिलेगा, दोनों के इस तरीके का बहुभुज मिल जाएंगे। तो एक को डॉट लाइन से दिखा देना, एक को पूरी पूरी लाइन से आप दिखा देना। एक्स अक्ष पे आप वर्ग चिन्ह ले लेंगे, वाई अक्ष पे आप बारंबारता या जो रनों की संख्या है वो ले लेंगे, ठीक है। इस तरीके का बारंबारता बहुभुज मिल जाएगा आपको। टीम बी का भी प्राप्त कर लेंगे और ए का भी प्राप्त कर लेंगे बच्चों। फिर देखिए अगला सवाल, प्रश्न संख्या आठ, एक पार्क में खेल रहे विभिन्न आयु वर्गों के बच्चों की संख्या एक यादृच्छिक सर्वेक्षण करने पर निम्नलिखित आंकड़े प्राप्त हुए। तो पार्क में ऐसे एक वर्ष से दो वर्ष के बच्चे कितने हैं, एक से दो साल के बच्चे हैं पाँच, दो से तीन साल वाले तीन हैं, तीन से पाँच साल वाले छह बच्चे हैं, पाँच से सात वाले ये हैं। इस तरीके से आपको क्या करना है, इन आंकड़ों को आयत चित्र में दिखाना है। मैंने बोला था आयत चित्र के लिए पहले देखिए संतत है या नहीं, तो संतत तो है, संतत तो है। फिर क्या चेक करेंगे, वर्ग माप चेक करेंगे। तो इसका अंतर एक, यहाँ अंतर एक, यहाँ अंतर दो, यहाँ दो अंतर, यहाँ तीन अंतर, यहाँ अंतर पाँच का और यहाँ अंतर दो का।
तो क्योंकि वर्ग माप अलग अलग है इसलिए हम क्या करेंगे, आयतों की ऊंचाई अलग अलग वर्ग अंतराल के लिए ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो सबको एक ही एक ही माप में बदलने के लिए आप क्या करें, आयतों की ऊंचाई यानी कि संशोधित बारंबारता निकालेंगे। कैसे निकालते हैं भाई, बारंबारता बटे वर्ग माप, बारंबारता बटे वर्ग माप। कितनी चौड़ाई में आपको बदलना है, कितनी वर्ग माप में आपको बदलना है। अगर आप सबको एक एक चौड़ाई में बदलना चाहते हैं, एक वर्ग माप में बदलना चाहते हैं, जैसा कि इसकी वर्ग माप एक है, इसकी वर्ग है, इसको भी एक वाले में बदलना चाहते हैं, तो आप इसको किससे गुणा कर देंगे, एक से। तो ये हो जाएगा तीन बटे एक गुणा एक, ये हो जाएगा छः बटे दो गुणा एक। बारंबारता बटे वर्ग माप गुणा जिसमें आप बदलना चाह रहे हैं, बारह बटे बारह बटे दो गुणा एक, नौ बटे तीन गुणा एक, दस बटे पाँच गुणा एक और चार बटे दो गुणा एक। तो सब एक वर्ग माप वाली ऊंचाइयों में बदल जाएंगे। बदलने के पश्चात बदलने के पश्चात आपको आयत की लंबाइयां मिल जाएंगी, अर्थात जितने ऊंचे स्तंभ बनाने हैं वो मिल जाएंगे। ये मिलने के बाद में आप बना देंगे आयती चित्र बच्चों। तो इस तरीके का आयती चित्र आपको मिल जाएगा, बना लीजिए, बना लीजिए बच्चों। फिर देखिए आखिरी सवाल, जीबीक्यू नवा सवाल। एक स्थानीय टेलीफोन निर्देशकों निर्देशिका में यानी कि टेलीफोन डायरी में सौ कुल नाम, कुल नाम का मतलब सरनेम, जैसे कि मैं लखन सैनी तो सैनी मेरा क्या है, कुल नाम है। कोई है, कोई है नेहा शर्मा तो शर्मा उसका क्या है, सर नाम, सरनेम है। यादृच्छिक लिए गए अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों की संख्या का निम्न बारंबारता बंटन प्राप्त किया गया है। तो ये बंटन प्राप्त किया गया है। और फिर आपको क्या करना है, आयत चित्र बनाना है। तो आयत चित्र के लिए संतत होना चाहिए, संतत तो है। वर्ग माप इसकी तीन है, इसकी वर्ग माप कितनी है, तीन है, इसकी वर्ग माप दो है, इसकी भी दो है, इसकी वर्ग माप चार है, इसकी वर्ग माप आठ है। तो या तो सबको एक वर्ग माप वाले में बदल दीजिए, या दो वर्ग वाले में, या तीन में। कैसे बदलेंगे भाई, जो कुल जो बारंबारताएं हैं तो छह बटे वर्ग माप, आप किस वर्ग माप में बदलना चाह रहे हैं, दो दो वर्ग माप में बदलना चाह रहे हैं, दो इकाई वाले वर्ग माप में, या चार में, या जिसमें भी। तो अगर मेरे को दो इकाई वाले में बदलना है तो मैं दो से गुणा कर दूंगा, तीस बटे इसकी इसके इसकी वर्ग माप गुणा दो, इस तरीके से चौवालीस बटे दो इसकी वर्ग माप दो, आ, ये हो जाएगा सोलह बटे चार गुणा दो, ये हो जाएगा चार बटे आठ गुणा दो। तो इनकी क्या आ जाएगी, आयत की लंबाइयाँ आ जाएंगी इस तरीके से। आयत की लंबाइयाँ दो वर्ग माप वाली में आ जाएंगी बच्चों, तीन वर्ग माप वाली में करना है तो तीन में गुणा कर दीजिएगा।
लेकिन अगर आप तीन वाले में बदलते हैं तो एक खंड में, एक खंड में, यहाँ एक खंड में आप फिर क्या लिखेंगे, एक खंड में दो इकाई लिखेंगे। आप इस तरीके से लिखेंगे आ, दो चार छः आठ, ये तो दो वाला है, लेकिन अगर आपने तीन लिया तो आप लिखेंगे तीन, तीन और तीन छः, छः और तीन नौ, इस तरीके से। तो ऐसा आपको क्या मिल जाएगा, आयती चित्र मिल जाएगा प्यारे बच्चों। फिर इसी में आपसे अगला सवाल पूछा गया है, वह अंतराल बताइए जिसमें अधिकतम संख्या में कुल नाप है। कौन सा अंतराल में सबसे ज़्यादा है? तो देख रहे हैं आप, वर्ग अंतराल 6 से 8 में अधिकतम संख्या में कुल नाम है, लेकिन इसकी चौड़ाई तो दो है। तो चित्र देख के बताएंगे, चित्र देख के बताएंगे। तो चित्र में भी अगर हम देखें तो सबसे अधिकतम संख्या में कौन से वाले में है, 6 से 8। उससे कम किस में है, 4 से 6। वो और सबसे कम, सबसे कम किस में है बच्चों, 12 से 20 वाले में सबसे कम है। 12 से 20 वाले में सबसे कम क्या है, कुल नाम है, यानी कि सरनेम है बच्चों। तो ये थी प्रश्नावली 14.3 जिसके सारे सवाल हमने डिस्कस कर लिए हैं। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। एक बार पुनः आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे बच्चों, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, धन्यवाद।